नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 17 दिसंबर, दिन रविवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar Board नौवीं और ग्यारहवीं 2024 की परीक्षा का डेट शीट जारी। World Strength Lifting Championship में बिहार के छह खिलाड़ी का हुआ चयन। इस तारीख से बिहार में बढ़ सकती है ठंड। ट्रेन में ज्यादा सामान लेकर जाना पड़ सकता है भारी। आज वनडे में साउथ अफ्रीका से भिड़ेगा भारत। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Indian Oil ने Graduate एंड Trade Apprentice के पदों पर निकाली भर्ती। Indian Oil कॉरपोरेशन लिमिटेड के द्वारा टेक्नीशियन और Graduate एंड Trade Apprentice के 1603 पदों के लिए भर्ती निकाली है। ऐसे में वो लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह आधिकारिक website H T T P S colon slash slash I O C L dot com पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 5 जनवरी 2024 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो Trade Apprentice के पोस्ट पर अप्लाई करने के लिए उम्मीदवार के पास 10वीं, 12वीं या आईआईटी की डिग्री होनी चाहिए। टेक्नीशियन अप्रेंटिस के पोस्ट पर अप्लाई करने के लिए उम्मीदवार के पास इंजीनियरिंग की डिप्लोमा डिग्री होनी चाहिए और अप्रेंटिस के पोस्ट पर अप्लाई करने के लिए उम्मीदवार के पास किसी भी स्ट्रीम में Graduate की डिग्री होनी चाहिए। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए एक बार जारी किए गए नोटिफिकेशन को जरूर देख लें। Bihar Board नौवीं और ग्यारहवीं 2024 की परीक्षा का डेट शीट जारी। Bihar Board की ओर से कक्षा नौवीं और ग्यारहवीं की परीक्षा को लेकर डेट शीट जारी कर दी गई है। ऐसे में अब छात्र से बोर्ड की आधिकारिक website H T T P S colon slash slash Bihar board online dot Bihar dot G O V dot in slash पर जाकर देख सकते हैं। मालूम हो कि जारी की गई डेट शीट के अनुसार ग्यारहवीं की परीक्षा का आयोजन 26 दिसंबर से होगा, जो कि 1 जनवरी तक चलेगा। इस दौरान पहले दिन यानी कि 26 दिसंबर को भौतिकी और रसायन विज्ञान की परीक्षा ली जाएगी और फिर अंतिम दिन यानी कि 1 जनवरी को गृह विज्ञान की परीक्षा ली जाएगी। वहीं नौवीं की परीक्षा की शुरुआत 26 दिसंबर से हो रही है, जो कि 28 दिसंबर तक चलेगी, जिसमें पहले दिन भाषा की परीक्षा ली जाएगी। वहीं दूसरे दिन प्रथम पाली में दृष्टि बाधित क्षेत्र व छात्राओं की परीक्षा ली जाएगी, जबकि दूसरी पाली में सामाजिक विज्ञान का पेपर होगा। वहीं 28 दिसंबर को प्रथम पाली में गृह विज्ञान का पेपर होगा, दूसरी पाली में अंग्रेजी की परीक्षा ली जाएगी। Bihari Pehchan में आज हम बात करेंगे शशि रंजन के बारे में। शशि रंजन एक भारतीय अभिनेता हैं जो मुख्य रूप से बॉलीवुड और टेलीविजन उद्योग में काम करते हैं। उन्होंने अपने अभिनय करियर की शुरुआत कम उम्र में अपने पैतृक शहर मधुबनी में की थी। दिल्ली के थिएटरों में कई नाटकों में अभिनय करने के बाद शशि रंजन ने 2009 में स्टार प्लस के डेली शो पर तेरे मेरे सपने में समानांतर मुख्य भूमिका के रूप में अपनी शुरुआत की। शशि रंजन को the legend of Michael Mishra और तुम्हारी सुलू में रमेश में उनकी भूमिकाओं पांतर के लिए जाना जाता है। उन्होंने अपने अभिनय करियर की शुरुआत अपने गृह नगर मधुबनी में अपने स्कूल के दिनों में बहुत कम उम्र में की थी।
बाद में वह राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में स्थानांतरित हो गए और देश के कुछ प्रसिद्ध निर्देशकों द्वारा निर्देशित नाटकों में नियमित रूप से अभिनय करने लगे। राष्ट्रीय राजधानी में स्थानांतरित होने के बाद शशि ने मोहन महर्षि, स्वर्गीय प्रेम मटियानी, सतीश आनंद, अवतार साहनी, के एस जैसे देश की बहुमुखी थिएटर हस्तियों द्वारा निर्देशित कई नाटकों में अभिनय किया। World Strength Lifting Championship में बिहार के छह खिलाड़ी का हुआ चयन। 18 से 21 दिसंबर तक आयोजित होने वाली दसवीं World Strength Lifting Championship के लिए भारतीय टीम की घोषणा कर दी गई है। ऐसे में अब ये सभी खिलाड़ी हैदराबाद के लिए रवाना होंगे। लेकिन बता दें कि इन भारतीय खिलाड़ियों में छह खिलाड़ी बिहार के भी शामिल है, जिसमें कृतिका राज, रश्मिका राज, अभय सुंदर, रोहित कुमार, समीर कुमार और विकास कुमार का नाम शामिल है। मालूम हो कि इनका चयन उदयपुर राजस्थान में हुई राष्ट्रीय प्रतियोगिता के आधार पर हुआ है। वहीं इस बात की जानकारी बिहार स्ट्रेंथ लिफ्टिंग संघ के सचिव मनोज कुमार के द्वारा दी गई है। इसके साथ ही उन्होंने और संघ के अध्यक्ष सत्य प्रकाश के द्वारा टीम को बधाई एवं शुभकामनाएं दी गई। बिहार में प्रति व्यक्ति बिजली खपत पहुंची तीन सौ उनतीस यूनिट। कंपनी अधिकारियों के अनुसार राज्य में हर साल बिजली की खपत में बढ़ोतरी होते जा रही है। बता दें कि वर्तमान में बिहार में प्रति व्यक्ति बिजली खपत तीन सौ उनतीस यूनिट पर आ पहुंची है। मालूम हो कि वित्तीय वर्ष 2020-21 में चौबीस हजार तीन सौ बयालीस मिलियन यूनिट बिजली की खपत हुई थी, जो 2021-22 में बढ़कर सत्ताईस हजार सात सौ तिरालीस दशमलव तीन दो मिलियन यूनिट हो गई, जिसके बाद वित्तीय वर्ष 2022-23 में यह बढ़कर उनतीस हजार साठ मिलियन यूनिट हो गई। मालूम हो कि बिहार में बिजली उपभोक्ताओं में अट्ठासी फीसदी घरेलू उपभोक्ता है, जो पचपन फीसदी बिजली उपभोग कर रहे हैं। इसके अलावा सात फीसदी गैर घरेलू उपभोक्ता जो बारह फीसदी बिजली, तीन फीसदी कृषि उपभोक्ता जो तेरह फीसदी बिजली, डेढ़ फीसदी औद्योगिक श्रेणी के उपभोक्ता जो पंद्रह फीसदी बिजली और शून्य दशमलव पाँच फीसदी अन्य श्रेणी के उपभोक्ता है जो पाँच फीसदी बिजली का उपभोग कर रहे हैं। Bihar Police SI परीक्षा आज, जाने नियम। आज होने वाले दरोगा भर्ती परीक्षा को लेकर बीपीएसएससी की ओर से पूरी तैयारियां कर ली गई है। बता दें कि परीक्षा कदाचार मुक्त हो सके इसके लिए सभी केंद्रों को सीसीटीवी कैमरे से लैस किया गया है। केंद्रों पर बायोमेट्रिक की भी व्यवस्था की गई है। परीक्षा की लगातार वीडियोग्राफी की जाएगी। परीक्षा की निगरानी के लिए दंडाधिकारी सहित पुलिस पदाधिकारी व जवानों की प्रतिनियुक्ति की गई है। आवंटित परीक्षा केंद्र पर परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए ई प्रवेश पत्र के साथ अपना एक वैध फोटो पहचान पत्र लेकर जाएं। यदि ई प्रवेश पत्र पर फोटो स्पष्ट नहीं है या उपलब्ध नहीं है तो ऐसी स्थिति में अभ्यर्थी परीक्षा स्थल के साथ अपने साथ आवेदन पत्र के समरूप दो फोटोग्राफ जो दो माह के भीतर खींचा हुआ हो वो लेकर जाएं। अपने प्रवेश पत्र को परीक्षा के बाद भी सुरक्षित रखें, क्योंकि बाद में विभिन्न प्रक्रियाओं में इसकी मांग की जा सकती है। परीक्षा में किसी भी तरह के इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस या मोबाइल न लेकर जाएं। अभ्यर्थियों को एग्जाम शुरू होने से डेढ़ घंटा पहले रिपोर्ट करना होगा। वहीं परीक्षा शुरू होने से आधे घंटे पहले गेट बंद कर दिए जाएंगे।
ट्रेन में ज्यादा सामान लेकर जाना पड़ सकता है भारी। ट्रेन में यात्रियों को सफर करने में किसी प्रकार की परेशानी ना हो, इसके लिए कई तरह के नियम बनाए गए हैं, लेकिन कई नियम ऐसे भी होते हैं जो हमें मालूम नहीं होते, लेकिन ये जानना हमारे लिए बेहद जरूरी होता है। बता दें कि इन्हीं नियमों में से एक नियम यह भी है कि यात्री ट्रेन में सफर करने के दौरान अपना सामान लेकर तो जा सकते हैं, लेकिन इन सामानों का भी वजन और आकार निश्चित होता है। ऐसे में अगर आप निर्धारित वजन और आकार से ज्यादा सामान लेकर जाते हैं तो आप पर जुर्माना भी लगाया जा सकता है। बता दें कि रेल नियम के अनुसार अलग अलग श्रेणियों में रेल यात्री 40 किलो से लेकर 70 किलो तक भारी सामान लेकर सफर कर सकते हैं, जिसके तहत अगर आप स्लीपर कोच में सफर करते हैं तो आप अपने साथ 40 किलो तक वजन ले सकते हैं। वहीं इसके अलावा अगर आप एसी टू टीयर में सफर करते हैं तो आप अपने साथ 50 किलो तक वजन का सामान ले सकते हैं। फर्स्ट क्लास एसी में सफर करने पर 70 किलो का वजन ले सकते हैं। निश्चित सीमा से अधिक वजन ले जाने पर आपसे रेलवे अतिरिक्त शुल्क वसूल सकता है। नवनियुक्त शिक्षकों को अब एक और जांच प्रक्रिया से होगा गुजरना। बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा दिए गए निर्देश पर बिहार लोक सेवा आयोग से पहले चरण में अनुशंसित एवं नियुक्त अध्यापकों के योगदान की जांच करने के लिए एक राज्य स्तरीय जांच कमेटी गठित की गई है। बता दें कि इस कमेटी के अध्यक्ष प्राथमिक शिक्षा के उपनिदेशक संजय कुमार चौधरी को बनाया गया है। वहीं इस कमेटी के सदस्य के रूप में माध्यमिक शिक्षा के उपनिदेशक अब्दुल सलाम अंसारी, प्रशाखा पदाधिकारी आमोद कुमार मिश्रा, आईटी मैनेजर प्रिया राजपाल के नाम शामिल है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह कमेटी अध्यापकों के योगदान संबंधी मामले की जांच कर कंप्यूटर पर योगदान की स्वीकृति या अस्वीकृति की अनुशंसा करेगी। अठारह दिसंबर से शिक्षकों के योगदान की जिलेवार जांच कमेटी द्वारा शुरू की जाएगी। शिक्षा विभाग के मुताबिक बिहार लोक सेवा आयोग से अनुशंसित एवं नियुक्त वैसे अध्यापक जिनका विद्यालय पदस्थापन आदेश निर्गत है और विद्यालय में योगदान दे चुके हैं, लेकिन योगदान की सूचना जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय को ससमय प्राप्त नहीं कराई गई है कि जांच कराने का फैसला लिया गया है। सिर्फ पचास रुपए में पाएं ये स्मार्ट आधार कार्ड। आज के समय में आधार कार्ड हमारे लिए उन दस्तावेजों के तौर पर बन चुका है जिसके बिना हम अपने कई कामों को पूरा नहीं कर सकते। ऐसे में जब आपका आधार कार्ड खो जाए तो आप बहुत परेशान हो जाते हैं, लेकिन अब आप बस कुछ ही समय में दूसरा आधार कार्ड मंगवा सकते हैं, वो भी ऐसा जो बिल्कुल एटीएम कार्ड या फिर क्रेडिट कार्ड की तरह हो। दरअसल यूआईडीएआई यानी कि भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण के द्वारा पीवीसी यानी कि पॉलीविनाइल क्लोराइड कार्ड जारी किया गया है। ऐसे में अगर आप भी ऐसा आधार कार्ड चाहते हैं तो इसके लिए सबसे पहले यूआईडीएआई की आधिकारिक वेबसाइट पर जाएं। वहां आप माय आधार कार्ड में ऑर्डर आधार पीवीसी कार्ड पर क्लिक करें, जिसके बाद आपको 12 अंकों की आधार संख्या या 16 अंकों की वर्चुअल आईडी या फिर 28 अंकों की ईआईडी दर्ज करनी होगी और फिर सिक्योरिटी कोड या कैप्चा कोड डालें और सेंड ओटीपी पर क्लिक करें। ओटीपी डालने के बाद पीवीसी कार्ड की प्रीव्यू कॉपी आ जाएगी। आखिर में पेमेंट ऑप्शन पर क्लिक कर पचास रुपए का भुगतान करें और फिर आपका आधार पीवीसी कार्ड ऑर्डर हो जाएगा।
बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे पुराना सचिवालय के बारे में। पुराना सचिवालय बिहार की राजधानी patna में स्थित है, जो बिहार राज्य सरकार का प्रशासनिक मुख्यालय है। यह भवन अंग्रेजों द्वारा इंडो सरसेनिक शैली में वर्ष 1917 में बनकर तैयार हुआ था। यह शहर के सबसे बड़े सरकारी भवनों में से एक है। यहाँ खूबसूरत और हरे भरे बगीचे के बीच एक विशाल घंटा घर है, जिसकी ऊंचाई लगभग एक सौ चौरासी फीट है। पुराना सचिवालय परिसर में कई उल्लेखनीय चीजें हैं, जैसे बिहार के पहले मुख्यमंत्री बिहार केसरी श्री कृष्ण सिन्हा की कांस्य प्रतिमा यहाँ का मुख्य आकर्षण है। यहाँ और भी कई उल्लेखनीय इमारतें हैं, जहाँ अलग-अलग सरकारी विभाग के अधिकारियों के कार्यालय हैं। पुराना सचिवालय को ब्रिटिश काल में सिडनी के प्रसिद्ध वास्तुकार जोसेफ मुनिंगस द्वारा डिजाइन किया गया था और कलकत्ता के मार्टिन बर्न द्वारा बनाया गया था। फर्जी शिक्षक नियुक्ति पत्र निकालने के मामले में कैफे सील। बीपीएससी फर्जी शिक्षक नियुक्ति पत्र निकालने के मामले में महुआ पातेपुर रोड स्थित एक साइबर कैफे में महुआ के एसडीएम के नेतृत्व की गई छापेमारी के बाद कैफे को सील कर दिया गया है। दरअसल महुआ थाना क्षेत्र के मिर्जापुर गांव के साजिया खातून के द्वारा महुआ बाजार स्थित शर्मा साइबर कैफे संचालक के साथ मिलकर शिक्षक नियोजन का फर्जी नियुक्ति पत्र निकलवाया गया था, लेकिन योगदान करने के दौरान जब इस बात की जानकारी सामने आई तो उनसे पूछताछ की गई, जिसमें उन्होंने स्वीकार किया कि वह पैसे देकर जाली नियुक्ति पत्र निकलवाए हैं। इसके बाद शिक्षा विभाग के निर्देश पर उस कैफे को सील कर दिया गया है। बता दें कि इस मामले में वरीय पदाधिकारी के निर्देश पर महुआ के प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी अर्चना कुमारी ने शर्मा कैफे के संचालक पर महुआ थाने में प्राथमिकी कराई है। महुआ थानाध्यक्ष प्रभात रंजन सक्सेना ने बताया कि प्राथमिकी कर साइबर कैफे संचालक की गिरफ्तारी के लिए छापेमारी की जा रही है। थानाध्यक्ष ने बताया कि जल्द ही आरोपित की गिरफ्तारी कर ली जाएगी। के के पाठक का टीचर्स के लिए नया फरमान। बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा स्कूल के शिक्षकों के लिए एक नया फरमान जारी किया गया है। दरअसल के के पाठक के स्कूल निरीक्षण करने के दौरान एक शिक्षक से कहा गया कि अगर बच्चे शाम पाँच बजे तक पढ़ना चाहते हैं तो आप उन्हें उस समय तक पढ़ाइए। इसके साथ ही वो बच्चों से भी कहते हैं कि आप पढ़े चाहे नहीं पढ़े, लेकिन आपको स्कूल में साढ़े तीन बजे तक रहना है, भागना नहीं है। उनका ये बयान कैमरे में कैद हो गया है, जिससे बेचैन शिक्षक सोच में पड़ गए हैं कि क्या पाँच बजे तक पढ़ाने का फरमान जारी होने वाला है। इसके साथ ही के के पाठक की ओर से कुछ समय पहले यह भी फरमान जारी किया गया था कि व्हाट्सएप पर छुट्टी का आवेदन स्वीकार नहीं होगा। इसके अलावा कोई शिक्षक मीडिया में बयान नहीं दे सकते और न ही शिक्षा विभाग को लेकर सोशल मीडिया पर कोई पोस्ट कर सकते हैं। लोकसभा चुनाव लड़ने को लेकर रोहिणी आचार्य की प्रतिक्रिया। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की बेटी रोहिणी आचार्य राजनीति में भले ही एक्टिव नहीं है, लेकिन इसके बावजूद भी वो अपने सोशल मीडिया के माध्यम से राजनीति से जुड़ी बातों पर अपना पोस्ट करती रहती हैं। ऐसे में अब यह कयास लगाए जाने लगे हैं कि क्या रोहिणी आचार्य भी 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव में चुनाव लड़ सकती हैं। इसी सवाल का जवाब जब पत्रकारों के द्वारा एयरपोर्ट पर रोहिणी आचार्य से पूछा गया तो उन्होंने अपनी प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि नहीं, मैं चुनाव नहीं लड़ रही, मेरा ऐसा अभी कोई इरादा नहीं है, भविष्य में क्या होगा वह भविष्य में देखा जाएगा। उन्होंने कहा कि जो मेरी राय होती है वह मैं पोस्ट करती हूँ, मैं चुनाव नहीं लड़ रही। इस तारीख से बिहार में बढ़ सकती है ठंड। बिहार में ठंड ने मुश्किलें बढ़ानी शुरू कर दी है। कई शहरों में आए दिन तापमान गिरते जा रहे हैं। बिहार में 25 दिसंबर से कनकनी बढ़नी शुरू हो जाएगी। सुबह के समय कोहरे की चादरों से शहर लिपट जाएंगे। विजिबिलिटी काफी कम हो जाएगी। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार बिहार में अगले तीन दिनों तक सुबह के समय कोहरे व धुंध का प्रभाव बना रहेगा। अगले 24 घंटे के दौरान राज्य का मौसम शुष्क बना रहेगा और अधिकतम व न्यूनतम तापमान में कोई विशेष परिवर्तन के आसार राज्य का मौसम शुष्क बना रहेगा और अधिकतम व न्यूनतम तापमान में कोई विशेष परिवर्तन के आसार नहीं है। पछुआ हवा के कारण सुबह शाम कनकनी का असर बना रहेगा। बिहार में रात और सुबह के समय लोगों को इसका सबसे ज्यादा एहसास हो रहा है। हालांकि सुबह के बाद और दोपहर के आसपास की धूप लोगों को बहुत राहत दे रही है। मौसम विभाग के मुताबिक अगले कुछ दिन तक बिहार को राहत मिलती रह सकती है। इस हफ्ते फिलहाल तापमान में किसी विशेष बदलाव की संभावना भी नहीं है। लग्जरी कार से शराब की बड़ी खेप बरामद। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन शराब तस्करी से जुड़े मामले सामने आते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से जीतोड़ कोशिश की जा रही। बता दें कि ताजा मामला बिहार के अरवल के एनएच एक का है, जहां अरवल पुलिस अधीक्षक मोहम्मद कासिम के निर्देशानुसार अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी राजीव रंजन के नेतृत्व में दारोगा शमशेर आलम, अपर थानाध्यक्ष कलेर थाना, दारोगा परदेशी कुमार कलेर थाना एवं कलेर थाना के सशस्त्र बल द्वारा सघन वाहन जांच अभियान चलाते हुए एक मारुति स्विफ्ट डिजायर कार निबंधन संख्या जे एच शून्य एक एक्स नौ सात दो एक जो औरंगाबाद से आते दिख रही थी, उसका पीछा करते हुए दिलवारपुर मोड़ के पास पकड़कर 120 लीटर विदेशी शराब उससे बरामद किया गया है और साथ ही एक ड्राइवर की भी गिरफ्तारी की गई है, जिसकी पहचान 28 वर्षीय धर्मेंद्र महतो के रूप में की गई है। वहीं अब इस मामले को लेकर कलेर थाना में बिहार मद्य निषेध कानून के तहत मामला दर्ज कर लिया गया है और आगे की कार्रवाई की जा रही है। अब बीएयू की बीज से भारत में होगी खेती। बीएयू के द्वारा कृषि के क्षेत्र में कई तरह के शोध किए गए हैं और प्रोडक्ट तैयार किए गए हैं, लेकिन अब इन प्रोडक्ट की ब्रांडिंग भी की जाएगी। इस बारे में कुलपति डॉक्टर डी आर सिंह के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि पहले नए नए प्रयोग को सिर्फ किसानों को ट्रेनिंग दी जाती थी और वो किसान बीज व अन्य चीजों की खरीदारी दूसरी जगह से करते थे। ऐसे में अब विश्वविद्यालय खुद ब्रांड बनाएगा, इससे पूरे देश में बीज का उत्पादन होगा। उन्होंने बताया कि बीएयू में गेहूं, मक्का, बाजरा, धान, सब्जी, फूल सहित कई तरह की चीजों का बीज तैयार किया गया है। ऐसे में जब यह ब्रांड बन जाएगा तो यहाँ के उत्पाद को एक बाजार मिल जाएगा। मालूम हो कि बीएयू के द्वारा हाल ही के दिनों में परवल की एक वैरायटी पर शोध किया गया था, जिसका रिजल्ट अच्छा आया था।
50% से कम हुई छात्रों की हाजिरी तो एचएम पर होगी कड़ी कार्रवाई। बिहार के स्कूलों में शिक्षकों के साथ साथ छात्र छात्राओं की उपस्थिति को भी बढ़ाने के लिए शिक्षा विभाग के द्वारा कई फरमान जारी किए गए हैं, लेकिन इसके बावजूद भी कई विद्यालय ऐसे हैं जहां बच्चों की उपस्थिति 50% से भी कम है। ऐसे में इसको देखते हुए विभाग की ओर से सभी एचएम को यह जिम्मेदारी दी गई है कि वो बच्चों की उपस्थिति स्कूलों में बढ़ाने पर काम करे। वहीं इसके बाद जिस विद्यालय में बच्चों की उपस्थिति पचास प्रतिशत से कम होगी तो उस विद्यालय के एचएम पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बीते नवंबर माह में kaimur के विभिन्न प्रखंडों के बारह विद्यालयों के एमएच से डीईओ के द्वारा बच्चों की उपस्थिति कम पाए जाने पर स्पष्टीकरण मांगा गया था। सीएम नीतीश ने PMCH के पुनर्विकास कार्य और डबल डेकर पुल का लिया जायजा। बीते दिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा PMCH के पुनर्विकास कार्य और डबल डेकर पुल का जायजा लिया गया। बता दें कि PMCH के पुनर्विकास कार्य का निरीक्षण लेने के दौरान स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव प्रत्यय अमृत के द्वारा मुख्यमंत्री को patna मेडिकल कॉलेज अस्पताल के निर्माणाधीन कार्य और मास्टर प्लान के संबंध में विस्तृत जानकारी दी गई। वहीं निरीक्षण के दौरान सीएम नीतीश के द्वारा अधिकारियों को निर्माणाधीन कार्यों को तेजी से पूर्ण करने का निर्देश दिया। इस दौरान बताया गया कि अड़तालीस एकड़ में फैले PMCH का पुनर्विकास कार्य तेजी से किया जा रहा है। पाँच हजार चार सौ बासठ बेड का यह अस्पताल बनेगा। इसका निर्माण कार्य तीन फेज में कराया जा रहा है। पहले फेज का निर्माण कार्य अंतिम चरण में है। प्रथम फेज में दो हजार तिहत्तर बेड का निर्माण कार्य जल्द ही पूर्ण हो जाएगा और उसके बाद दूसरे तथा तीसरे फेज का निर्माण कार्य शुरू हो जाएगा। इसके बाद सीएम नीतीश अशोक राजपथ पर बन रहे डबल डेकर पुल का भी निरीक्षण किए और अधिकारियों को तेजी से निर्माण कार्य पूर्ण करने का निर्देश दिया। इसके पश्चात मुख्यमंत्री पाटलिपत्र पर रुके और अधिकारियों को निर्देश दिया कि पाटलिपत्र और नेहरू पथ के बीच सीधा संपर्क बनाने की योजना पर काम करें। इन्वेस्टर्स मीट में सीएम नीतीश के भाषण न देने और तेजस्वी यादव के शामिल न होने का कारण आया सामने। बिहार की राजधानी patna के ज्ञान भवन में आयोजित दो दिवसीय इन्वेस्टर मीट में बिहार के उप मुख्यमंत्री शामिल नहीं हुए थे और साथ ही मुख्यमंत्री के द्वारा इस दौरान भाषण भी नहीं दिया गया था। ऐसे में इसको लेकर बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री और राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी के द्वारा इसका कारण बताते हुए कहा गया है कि निवेशकों का भरोसा जीतने के लिए मुख्यमंत्री का उद्बोधन अनिवार्य था, लेकिन उनके सलाहकारों ने बोलने से मना कर दिया क्योंकि फिर कहीं विधानमंडल में दिए गए भाषण के जैसा मुंह से कुछ ना निकल जाए जिससे सरकार की फजीहत हो जाए। इसके साथ उन्होंने कहा कि कार्यक्रम में तेजस्वी यादव भी नहीं आए, जबकि उद्योग विभाग आरजेडी के कोटे में है। उन्हें इसलिए मना किया गया क्योंकि उन्हें देखकर निवेशकों को लालू राज की याद आ जाती। नौवीं के बाद पढ़ाई नहीं करने पर बोले तेजस्वी। अक्सर बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव की नौवीं तक की पढ़ाई को लेकर उन पर विपक्षी पार्टी के नेताओं के द्वारा हमला बोला जाता है। इसी कड़ी में बीते दिन तेजस्वी यादव के द्वारा बिहार की राजधानी patna के एक स्कूल में आयोजित स्पोर्ट्स प्रोग्राम में शामिल होने के दौरान इस पर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए कहा गया कि पढ़ाई की डिग्री लेने में किसी को पीछे नहीं रहना चाहिए। बच्चों के माता पिता को जितना संभव हो सके वे अपने बच्चों को डिग्री दिलाएं। तेजस्वी ने कहा कि आज मुझे महसूस होता है कि भैया डिग्री ले लेनी चाहिए। हम तो दो दो सीएम के बच्चे रहे, लेकिन फिर भी चाहते तो डिग्री मिल ही जाता, लेकिन हमने ईमानदारी से काम किया। दो दो मुख्यमंत्री के बेटे होने के बाद भी गलत तरीके से डिग्री हासिल नहीं की। कई लोगों के पास जाली डिग्रियां हैं, लेकिन हमने नहीं लिया। उन्होंने कहा कि अब पहले वाला कहावत नहीं चलेगा कि पढ़ोगे लिखोगे तो बनोगे नवाब, खेलोगे कूदोगे तो बनोगे खराब। अब तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और स्पोर्ट्स का जमाना है। ऐसे में अब जरूरत है कि बच्चे आईफोन और टैब छोड़कर खेल मैदान का रुख करें। आज वनडे में साउथ अफ्रीका से भिड़ेगा भारत। आज यानी कि 17 दिसंबर को भारत और साउथ अफ्रीका के बीच तीन मैचों की वनडे सीरीज का पहला मैच खेला जाने वाला है। बता दें कि आज का यह मैच जोहान्सबर्ग के वांडरर्स क्रिकेट स्टेडियम में भारतीय समय अनुसार दोपहर डेढ़ बजे से खेला जाएगा। वनडे में भारत का साउथ अफ्रीका के खिलाफ अब तक रिकॉर्ड देखा जाए तो दोनों टीमों के बीच कुल इक्यानवे मैच खेले गए हैं, जिसमें भारतीय टीम के द्वारा सिर्फ अड़तीस मैचों में जीत हासिल की गई है, जबकि साउथ अफ्रीका को पचास मैचों में जीत मिली है। इसके अलावा तीन मैचों का कोई परिणाम नहीं निकल सका। भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच वनडे सीरीज के सभी मैच स्टार स्पोर्ट्स चैनल पर लाइव देख सकेंगे। वहीं मोबाइल पर मैच देखने वाले दर्शक फ्री में डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर सभी मैच लाइव देख सकेंगे। बता दें कि वनडे के लिए भारतीय टीम की कप्तानी के एल राहुल के द्वारा की जाएगी। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। मंगोल सम्राट तैमूर लंग ने तेरह सौ अंठानवे में दिल्ली पर कब्जा किया। मुगल सम्राट जहांगीर की पत्नी नूरजहां बेगम का निधन 1645 में हुआ। सिखों के प्रमुख बंदा बहादुर बैरागी ने 1715 में गुरुदासपुर में मुगलों के सामने आत्मसमर्पण किया। मराठों और पुर्तगालियों के बीच लंबे संघर्ष के बाद सत्रह सौ उन्नासी में मराठा सरकार ने मित्रता सुनिश्चित करने के लिए इस प्रदेश के कुछ गांवों का बारह हजार रुपए का राजस्व क्षतिपूर्ति के तौर पर पुर्तगालियों को सौंप दिया था। ईस्ट इंडिया कंपनी ने 1803 में उड़ीसा पर कब्जा किया। भारत के एक प्रमुख क्रांतिकारी राजेंद्र नाथ लाहिड़ी का 1927 में निर्धारित तिथि से दो दिन पूर्व ब्रिटिश सरकार ने गोंडा जेल में फांसी पर लटकाकर मार दिया। लाला लाजपत राय की हत्या का बदला लेने के लिए भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव ने 1928 में उन पर लाठीचार्ज करने वाले सैंडर्स की हत्या कर दी। भारत के इतिहास में काफी महत्वपूर्ण है। इस दिन प्रोफेसर प्रशांत चंद्र महालनोबिस का सपना साकार हुआ और कोलकाता में भारतीय सांख्यिकी संस्थान का 1931 में स्थापना हुआ। भारत के दिग्गज क्रिकेटर लाला अमरनाथ ने 1933 में अपने पदार्पण टेस्ट मैच में ही 118 रनों की बेहतरीन पारी खेली। महात्मा गांधी ने 1940 में व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन स्थगित किया। सन 1971 में भारत पाक युद्ध समाप्त हुआ। सन उन्नीस सौ छियानवे में नेशनल फुटबॉल लीग का शुभारंभ हुआ। शीला दीक्षित ने 2008 में दिल्ली की मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। केंद्र सरकार ने 2008 में शासन बलों में पदोन्नति के लिए नई पदोन्नति नीति की घोषणा की। बादशाह अकबर के दरबार के प्रसिद्ध कवि रहीम का जन्म पंद्रह सौ छप्पन में हुआ। क्रांतिकारी लेखक, इतिहासकार तथा पत्रकार सखाराम गणेश देउस्कर का जन्म अठारह सौ उनहत्तर में हुआ। भारतीय फिल्म अभिनेता जॉन अब्राहम का जन्म उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ। लेखक विचारक ललित शुक्ला का जन्म उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ।
वायरल में आज हम बात करेंगे प्रेमानंद जी महाराज के वीडियो के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे प्रेमानंद जी महाराज के वीडियो के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि एडिटेड यूट्यूब वीडियो में पीएम नरेंद्र मोदी और अन्य कैबिनेट मंत्रियों को प्रेमानंद जी महाराज का वीडियो देखते हुए दिखाया जा रहा है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि यह वीडियो फर्जी है, वास्तविक वीडियो उड़ीसा में हुई रेल दुर्घटना से जुड़ी उच्च स्तरीय बैठक का है। इंस्टाग्राम ने यूजर्स को दिया एक मजेदार फीचर। सोशल मीडिया की दिग्गज कंपनी इंस्टाग्राम ने स्टोरी सेक्शन के अंदर एड योर्स नाम से यूजर्स को कस्टमाइजेबल टेम्पलेट का ऑप्शन दिया है, यानी आप अपनी स्टोरी के अलावा कोई भी टेम्पलेट अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं और एड योर्स के जरिए आपके फॉलोवर्स भी इसमें भाग ले सकते हैं, यानी वे भी अपनी फोटो आदि पोस्ट कर सकते हैं। यदि आपने फॉलोवर्स के लिए टेम्पलेट को कस्टमाइज करने का ऑप्शन ऑन रखा है तो वे इसे अपनी स्टोरी में चेंज भी कर सकते हैं। इस अपडेट की जानकारी इंस्टाग्राम के हेड एडम मोसेरी ने अपने इंस्टाग्राम ब्रॉडकास्ट चैनल में शेयर की है। आज से ये फीचर ग्लोबल उपलब्ध हो गया है। ब्रॉडकास्ट चैनल में मोसेरी ने कहा कि आज हमने आपके स्वयं के एडियोर टेम्पलेट बनाने की क्षमता शुरू की है। आप जीआईएफ टेक्स्ट और गैलरी इमेज को पिन करके अपने स्वयं के कस्टम मीमेबल टेम्पलेट को डेवलप और साझा करने में सक्षम होंगे। बाजार से कम दाम में इस सेल से खरीदे सोना। सोमवार से भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई के द्वारा एक बार फिर से सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड की सेल की शुरुआत की जाने वाली है। बता दें कि सेल में बाजार के मुकाबले कम दामों में गोल्ड मिलेगा। जैसे कि अगर हाल फिलहाल में शराफा बाजार में गोल्ड का भाव चौसठ हजार रुपए है तो इस सेल में छह हजार एक सौ निन्यानवे रुपए प्रति ग्राम रेट रखा गया है, यानी कि आपको बासठ हजार रुपए प्रति दस ग्राम से नीचे के भाव पर सोना मिलेगा। वहीं अगर आप गोल्ड बॉन्ड का डिजिटल पेमेंट करके खरीदते हैं तो आपको सोने का भाव छह हजार एक सौ उनचास रुपए प्रति ग्राम पड़ेगा। इसके साथ ही आपको अलग ब्याज की कमाई भी होगी और जीएसटी की भी बचत होगी। मालूम हो कि इसके लिए प्रति ग्राम लिस्ट आ चुका है। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार दरोगा, पुलिस समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में किस तिथि को राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस मनाया गया है? ऑप्शन ए तेरह दिसंबर, ऑप्शन बी चौदह दिसंबर, ऑप्शन सी पंद्रह दिसंबर, ऑप्शन डी सोलह दिसंबर। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी चौदह दिसंबर। अगला सवाल, हाल ही में कौन सा राज्य एफडीआई प्राप्तकर्ता के रूप में देश में शीर्ष स्थान पर रहा है? Option A Bihar, option B Maharashtra, option C Orissa, option D West Bengal. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी महाराष्ट्र। अगला सवाल, हाल ही में भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने किस तेज गेंदबाज के लिए अर्जुन अवार्ड की सिफारिश की है? Option A Mohammed Shami, option B Akshdeep Singh, option C Ishant Sharma, option D इनमें से कोई नहीं।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए मोहम्मद शमी। अगला सवाल, बिहार का उच्च न्यायालय कहाँ स्थित है? Option A vaishali, option B patna, option C Bhagalpur, option D nalanda. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी patna. अगला सवाल, nalanda विश्वविद्यालय के तीन पुस्तकालयों में निम्नलिखित में कौन सा नहीं था? ऑप्शन ए रत्न ज्योति पुस्तकालय, ऑप्शन बी रत्नोदधि पुस्तकालय, ऑप्शन सी रत्न सागर पुस्तकालय, ऑप्शन डी रत्न रंजक पुस्तकालय। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए रत्न ज्योति पुस्तकालय। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है अतीक खान, विकास दास, मोहम्मद इरफान, उमेश ऋषिदेव, राजीव कुमार, विवेक मिश्रा, पंकज कुमार दास, विजेंद्र सिंह, सदुल्लाह पलवी, ऋषिकेश शाह, मंटू कुमार, कुमार कौशल सिंह, पठन सेठ, शोभानंद ठाकुर, अनवर करीम खान, मोहम्मद सकीर हुसैन। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार आज भारत और साउथ अफ्रीका के बीच खेले जाने वाले तीन मैचों के वनडे सीरीज के पहले मुकाबले में किस टीम का पलड़ा भारी है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना न भूलें।